एपिसोड की शुरुआत होती है और हम Dariel नाम के एक आदमी को देखते हैं, जिसे Demon King Army से निकाल दिया जाता है। Dariel यहाँ पे पूछता है कि आखिरकार इसकी गलती क्या है, इसे निकाला क्यों जा रहा है। बादशाह बारिश से कहता है कि तुम यूजलेस हो, तुम मैजिक यूज करना नहीं जानती हो, यही तुम्हारी सबसे बड़ी गलती है। Dariel ने समझाता है कि इन्हें फोर जनरल्स ने रखा है, पर ये लोग इसकी बात नहीं सुनते। Bashbarza से कहता है कि मेरे पिता अब जनरल नहीं रहे और नई Demon King Army में उन डीमंस का कोई काम नहीं जो मैजिक यूज नहीं कर सकते। Dariel फिर यहाँ से जाने लग जाता है और हमें बताता है कि चाहे इंसान हो या फिर डीमंस, दोनों ही मैजिक यूज करना जानते हैं, बस उनके मैजिक थोड़ा डिफरेंट होता है एक दूसरे से। तभी इसका दोस्त यहाँ पे आ जाता है जो कि इसे पोक करते हुए कहता है कि डार्क सोल्जर Dariel तुम कहाँ जा रहे हो। ये कहता है कि मुझे सोल्जर मत बुलाओ, अब मैं सिर्फ Dariel हूँ। ये फिर यहाँ जंगल में घूमने लग जाता है और सोचने लग जाता है कि आखिरकार वो आगे क्या करे। इसे यहाँ पे काफी दिन बीत चुके होते हैं और इसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता। तभी इसकी नजर एक लड़की पे जाती है जिसके ऊपर एक मॉन्स्टर हमला कर चुका होता है, पर Dariel सही वक्त पे जाके उस मॉन्स्टर का हमला रोक लेता है और उसके ऊपर हमला कर देता है। पर ये मॉन्स्टर Dariel से काफी ताकतवर था और Dariel मैजिक भी यूज नहीं कर सकता, जिस वजह से ये मॉन्स्टर इसके ऊपर भारी पड़ जाता है। पर तभी Dariel को एक ह्यूमन वेपन दिखता है और वो सोचता है कि वैसे तो ये इसे यूज नहीं करता, पर ये एक इमरजेंसी और इसे अपनी जान बचानी है, जिस वजह से Dariel इस वेपन का यूज करके इस मंकी को मार गिराता है। ये लड़की फिर इसका शुक्रिया करती है इसकी जान बचाने के लिए, पर Dariel को अब पता चल चुका होता है कि ये लड़की एक ह्यूमन है और इसके पास जाना काफी खतरनाक हो सकता है, तो ये जितनी जल्दी यहाँ से निकल जाए उतना ही बेहतर है। पर वो लड़की इसे रोक लेती है और कहती है कि आपने मेरी जान बचाई है, मैं आपको स्पेशल मील के साथ ट्रीट करना चाहती हूँ। तो Dariel इसके लिए हाँ कर देता है क्योंकि वो काफी दिनों से भूखा होता है। ये लड़की फिर इसे अपने घर के यहाँ ले आती है जहाँ पे इसकी मुलाकात इसके माँ बाप से होती है और ये अपना नाम Malika बताती है। पर Dariel सोच रहा होता है कि अभी एनिमी टेरिटरी में कुछ भी हो जाए, इसे जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी यहाँ से निकलना पड़ेगा। तभी Malika इसे पूछती कि आखिरकार अब फॉरेस्ट यहाँ पे क्या कर रहा था। Dariel इसे बताता है कि जहाँ पे मैं काम किया करता था वहाँ के बिजनेस ओनर के बेटे ने मुझे यहाँ से निकाल दिया। Malika इसकी बातें सुन के काफी उदास होती है और उसके आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो कहती है कि आप तो इतने अच्छे इंसान हो, आखिरकार वो आपको कैसे निकाल सकता है, अगर वो मुझे मिल गया तो मैं उसे छोड़ूंगी नहीं। Malika फिर इसे कहती है कि अगर आपके पास कहीं जाने के लिए ठिकाना नहीं है तो आप हमारे विलेज के यहाँ पे रह सकते हो, हमारे यहाँ पे काफी सारे एम्प्टी रूम्स है, उनमें से आप किसी में भी रह सकते हो। Malika के फादर भी इस चीज से एग्री कर जाते हैं क्योंकि इनका विलेज हमेशा लोगों को ढूंढता रहता था कि वो इनके विलेज के एक मेंबर बन जाए। पर Dariel सोच रहा होता है कि वो अभी एनिमी के टेरिटरी में है और साथ ही साथ उसकी लाइफ का भी कोई एम भी नहीं है। पर तभी Dariel को अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा गोल दिख जाता है और वो यहाँ पे रहने के लिए राजी हो जाता है और Malika का शुक्रिया करता है उसे यहाँ पे लाने के लिए। ये फिर अपने रूम के यहाँ पे आ जाता है और थोड़ा आराम करने लग जाता है। पर तभी यहाँ पे Malika आ जाती है जो कि इसे पूछती है कि वो जगा हुआ है। Dariel कहता है कि हाँ मैं जगा हुआ हूँ, क्या तुम्हें कुछ काम है क्या? Malika इसे कहती कि आज से पहले मुझे किसी भी मैन ने प्रोटेक्ट नहीं किया, सिर्फ वो तुम ही हो और मैं तुम्हारा शुक्रिया करना चाहती हूँ आज मुझे प्रोटेक्ट करने के लिए। Dariel कहता है कि ऐसी कोई बात नहीं है, पर यह सोचता है कि एक डीमन जो कि एक इंसानी लड़की की मदद कर रहा है, ये सोचने से भी काफी अजीब लगता है।
हमें फिर अगले दिन दिखाया जाता है जहाँ पे डेरिल इनसे पूछता है क्या मैं किसी चीज में आपकी मदद कर सकता हूँ। यहाँ Malika के फादर जिनका नाम एनविल होता है वो इसे कहते हैं कि दरअसल मैं इस विलेज का गिल्ड मास्टर हूँ और मैं चाहता हूँ कि तुम यहाँ के एडवेंचरर बन जाओ और एडवेंचरर बनने के बाद तुम मॉन्स्टर को हरा सकते हो, हर्ब्स इकट्ठा कर सकते हो और भी अलग अलग मिशन कर सकते हो। पर डेरिल कहता है कि मुझे इसके अलावा कोई दूसरी जॉब मिल सकती है क्या, मैं इन सब में इतना अच्छा नहीं हूँ। पर एनविल इसे कहते हैं कि तुम्हारी बॉडी को देख के तो ये नहीं लगता, तुम्हें बस इस पेपर में अपना ब्लड गिराना है ताकि तुम यहाँ पे रजिस्टर हो पाओ। पर डेरिल को इस पेपर के बारे में पता होता है, अगर उसने अपने ब्लड इस पे गिराया तो इन लोगों को पता चल जाएगा कि एक डीमन है, जिस वजह से यहाँ पे बहाना मार के यहाँ से निकलने की कोशिश करने लग जाता है। पर Malika इसके हाथ में पिन चुभा देती है और ब्लड को उस पेपर के ऊपर गिरा देती है, जिस वजह से डेरिल के यहाँ जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाता है। और ये होते ही वो समझ जाता है वो कोई डीमन नहीं है, वो एक इंसान है। दरअसल काफी साल पहले पुराने Four Heavenly Generals में से एक लॉर्ड Granbarza सामा को ये जंगल के यहाँ पे मिला था और इसे ऐसा कभी भी नहीं लगा कि एक इंसान है और कुछ ही समय पहले इसे डीमन लॉर्ड आर्मी से निकाल दिया गया और अब इसका नया ठिकाना ये विलेज है। यहाँ पे एनविल इसे फिर कहते हैं कि मैं अब तुम्हें बताऊंगा कि आखिरकार तुम एडवेंचरर कैसे बन सकते हो। सबसे पहले तुम्हें ऑरा को हैंडल करना आना चाहिए, जिसका यूज करके तुम अपनी बॉडी और वेपन को इन्फ्यूज कर सकते हो और मॉन्स्टर से लड़ सकते हो। डेरिल फिर यहाँ पे कॉन्सेंट्रेट करने लग जाता है ताकि वो अपने माना को अपने वेपन के साथ इन्फ्यूज कर सके। जब ये छोटा था Granbarza सामा ने इसे मैजिक अवेयरनेस सिखाया था, पर वो डीमन स्टाइल में था जिस वजह से वो उसे कर नहीं पाया था। पर अब ये ह्यूमन मैजिक कर रहा है जिस वजह से ये इसे अच्छे से कर पा रहा है। एक एडवेंचर चार स्किल्स में से एक को अवेकन कर सकता है, जैसे कि हिट, स्लैश, स्टिंग और प्रोटेक्ट। और एक इंसान के अंदर से कितना और निकलता है वो ये तय करता है कि आखिरकार वो इंसान कितना ताकतवर है। एनविल फिर डेरिल को उस तलवार का यूज करके इस लकड़ी के टुकड़े को काटने के लिए कहते हैं और डेरिल ऐसे ही करता है। वो एक ही झटके में इस लकड़ी के टुकड़े को काट देता है। ये देख के इसे विश्वास नहीं हो रहा होता क्योंकि डेरिल स्लैश में काफी ताकतवर होता है। इसके बाद बारी आती है स्टिंग की, जहाँ पे वो तीर और धनुष का यूज करके एप्पल के ऊपर निशाना लगाता है, पर इसका हमला इतना ताकतवर होता है कि आसपास के पेड़ भी गिर जाते हैं। ये देख के एनविल को विश्वास नहीं हो रहा होता कि किसी इंसान के पास दो स्किल्स भी हो सकते हैं। इसके बाद बारी आती है हिट की, जहाँ पे डेरिल को एक हथौड़े से सामने वाले के ऊपर हमला करना होता है और डेरिल काफी ताकतवर निकलता है। फिर फाइनली बारी आती है प्रोटेक्ट की, जहाँ पे वो शील्ड का यूज करके यहाँ पे अपने आप को प्रोटेक्ट करेगा और जब एनविल उसके ऊपर हमला करता है तो उसे कंफर्म हो जाता है कि इसे चारों स्किल में महारत हासिल हो रखी है और ये एक हीरो बनने के लायक है। एनविल फिर इसे कहता है कि तुम्हारे जैसा ताकतवर इंसान मैंने अब तक नहीं देखा, मैं सेल्फिश नहीं बनना चाहता, पर तुम्हारे जैसा इंसान इस दुनिया में उड़ने के लिए बना है, तो बेहतर यही रहेगा कि तुम इस विलेज को छोड़ के चले जाओ। पर जब यहाँ पे डेरिल Malika को देखता है तो वो रो रही होती है। डेरिल फिर Malika को कहता है कि मैं चाहकर भी आपके कर्जे को रीपे नहीं कर सकता, पर मैं यहाँ पे रह के उस चीज की कोशिश जरूर कर सकता हूँ क्योंकि आपने मुझे रहने के लिए एक विलेज दिया है, मैं यहीं पे रहना चाहता हूँ। और इसकी ये बात सुन के Malika इसे गले लगा लेती है। फिर कुछ दिन के बाद इन्हें फॉरेस्ट में उसी मंकी की लाश मिली होती है जिसे डेरिल ने मारा होता है, पर उसे हंट करने का काम यहाँ पे गस्था नाम के एडवेंचर के पास था, जिस वजह से वो डेरिल पे गुस्सा हो जाता है और कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया उसे मारने के लिए।
ये फिर एक नया मिशन लेता है और यहाँ से जाने लग जाता है, पर जाने से पहले वो इसका मजाक उड़ाता है क्योंकि इसने यहाँ पे मेडिकल हब इकट्ठा करने वाले मिशन को लिया होता है। और ये फिर से कहता है कि तुम बूढ़े हो चुके हो, तुम्हें घर पे रहना चाहिए, ना कि हंटिंग करनी चाहिए। पर मलिका के डैडी से कहते हैं कि उसके बात पे ध्यान मत दो, वो ऐसे ही है पर वो दिल का अच्छा है। और हाँ, एक और बात मैं तुम्हें बताना भूल गया कि तुम अब डी रैंक के एडवेंचरर बन चुकी हो। तब यहाँ पे मलिका आ जाती है जो कि इसे कहती है कि तुम हब्स इकट्ठा करने जा रहे हो ना, मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ। पर गलती से डैरिल हब्स की जगह कुछ और ही पत्तियों को इकट्ठा कर लेता है। तो यहाँ पे मलिका इसे बताती है कि जो तुम पत्ती इकट्ठा कर रहे हो उसके साइड साइड में कांटे है, तुम थोड़ा गौर से देखो तो तुम्हें दिख जाएगा। और डेरिल ऐसे ही करता है, वो यहाँ पे गौर से देखने लग जाता है ताकि वो पत्तियों को पहचान सके। तब यहाँ पे मलिका से कहती कि तुम मेरे नाम से मुझे बुला सकती हो, तुम्हें मुझे मिस मलिका बुलाने की कोई जरूरत नहीं है। तो डेरिल इसे यहाँ पे मलिका नाम से बुलाता है, जिससे ये एक्साइटेड हो जाती है और इसे कस के हग कर लेती है। तभी इनकी नजर एक हिरन पे जाती है जो कि नहीं देख रही होती है। तो यहाँ पे मलिका से कहती है कि हम उसका शिकार कर सकते हैं, पर ये बहुत ही खतरनाक हिरन होती है जो कि एक एंट के ऊपर हमला कर देती है। पर इसके बावजूद डेरिल और मलिका इन दोनों को पकड़ के विलेज के यहाँ पे ले आते हैं, जहाँ पे सभी लोग इन दोनों की काफी तारीफ करते हैं। पर गास्था यहाँ पे काफी गुस्सा होता है क्योंकि उस मॉन्स्टर को हंट करने का काम गास्था ने लिया होता है और डेरिल ने उसका काम पूरा कर दिया होता है, जिससे वो काफी गुस्सा होता है और डेरिल को भला बुरा कह के यहाँ से चले जाता है। हमें फिर अगले दिन दिखाया जाता है जहाँ डेरिल अपनी सुबह की ट्रेनिंग खत्म कर चुका होता है और जब वो घर के यहाँ पे आता है तो यहाँ पे वो देखता है कि मलिका के डैड काफी उदास लग रहे होते हैं। तो उससे पूछता है कि क्या हुआ। ये सब बताते हैं कि दरअसल मैं गास्था के बारे में सोच रहा था, वो तुम्हारे ऊपर काफी गुस्सा है क्योंकि तुमने उसके टारगेट को दो बार अपना शिकार बनाया है। डेरिल को ये सुन के थोड़ा बुरा लगता है, पर मलिका कहती है कि तुम्हें बुरा मानने की कोई जरूरत नहीं, इसमें लक भी मैटर करता है और साथ ही साथ तुम्हें हंटिंग की स्किल भी आनी चाहिए। ये फिर इन्हें बताते हैं कि गास्था सुबह गुस्से में था, इसी वजह से उसने इस खतरनाक मॉन्स्टर को मारने का जॉब ले लिया, पर इस मॉन्स्टर को सी रैंक या फिर उससे ऊपर वाले ही एडवेंचरर्स मार सकते हैं। मलिका इन्हें कहती है कि ये तो काफी खतरनाक मॉन्स्टर है, इसे तो बड़े टाउन वाले गिल्ड को हैंडल करना चाहिए। इसके डैडी से कहते हैं कि घबराओ मत, इस मिशन को सिर्फ हमें ऐसे ही दिया गया है ताकि हम इस चीज को देख सके। मलिका इन्हें कहती है अगर ऐसी बात है तो फिर गास्था काफी बड़े प्रॉब्लम में है क्योंकि वो एक डी रैंक का एडवेंचरर है। तो ये कहता है कि घबराओ मत, हमारे नेबरिंग टाउन वाले ऑलरेडी एक एडवेंचर्स के ग्रुप को भेज चुके हैं उस स्नेक को हराने के लिए। डैरिल फिर इन्हें कहता है अगर ऐसी बात है तो फिर मैं गास्था को वापस ले आता हूँ। पर जब ये उस जगह पे पहुंचता है तो ये देखता है कि आसपास पेड़ वेड़ टूट चुके होते हैं और यहाँ पे तबाही मच चुकी होती है। तभी यहाँ पे ये गास्था को देखता है जो कि इसी की तरफ आ रहा होता है, वो इसे यहाँ से भागने के लिए कह रहा होता है। तभी यहाँ पे वो बड़ा सा स्नेक आ जाता है जो कि काफी खतरनाक होता है। ये सोचता है कि इसे यहाँ पे फोकस करना पड़ेगा वरना वो मारा जाएगा। वहीं पे यहाँ पे गास्था इसके ऊपर अपने एरो से हमला कर रहा होता है, पर इस मॉन्स्टर को कुछ भी नहीं हो रहा होता क्योंकि ये काफी ताकतवर होता है। तभी डैरिल यहाँ पे अपनी स्वॉर्ड का यूज करके इसके ऊपर हमला कर देता है और इस हमले से ये इसे चोट पहुंचाने में कामयाब हो जाता है, पर अभी भी इसे हराने के लिए ये काफी नहीं होता। पर तभी डैरिल की तलवार यहाँ पे टूट जाती है और उसे समझ नहीं आ रहा होता कि आखिरकार वो अब क्या करे। पर उतने में इसे एक आइडिया आता है और ये अपने तीन स्किल्स का यूज करके स्नेक के ऊपर हमला कर देता है और ये हमला कामयाब हो जाता है। उस टूटे हुए तलवार के टुकड़े से ये इस मॉन्स्टर को मार गिराता है और इन दोनों की जान यहाँ पे बच जाती है। ये फिर यहाँ पे गास्था को मरहम पट्टी कर देता है जो मलिका ने इसे दी होती है और उसी के साथ कुछ हर्ब्स का यूज करके ये इसकी गहरे घाव को भर देता है। ये इसे पूछता है कि आखिरकार ये इसने कहाँ से सीखी। डेरिल से बताता है कि इसे मलिका ने सिखाई थी।
गास्ता फिर इसे माफी मांगते हुए कहता है कि मुझे आपसे ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए थी, मुझे माफ कर दीजिए। डैरिल इसे माफ कर देता है। फिर हमें कुछ दिन बाद देखा जाता है जहाँ पे Malika Dariel को यहाँ पे खाना खिला रही होती है, पर तभी यहाँ पे गास्ता आ जाता है जो कि डैरिल को अब अपना बड़ा भाई मानता है। यहाँ पे Malika के फादर उसे पूछते कि आखिरकार तुम दोनों के बीच में क्या हुआ। ये कहता है कि कुछ भी नहीं। यहाँ पे फिर इसे पूछते कि आखिरकार तुम यहाँ पे किस लिए आए हो। गास्ता कहता है कि मैं अपने बड़े भाई को ग्रीट करने के लिए आया हूँ क्योंकि उन्होंने मुझे काफी कुछ सिखाया है। पर Malika उसे कहती कि चुपचाप अपने घर पे जाओ और जाके ट्रेनिंग करो, आखिरकार तुम यहाँ पे क्या करने के लिए आए हो। हमें फिर डीमन कैसल की यहाँ दिखाया जाता है जहाँ पे हम देखते हैं जेबेंटियास को, जो कि यहाँ पे हीरोज की पार्टी से हार के आई होती है, जिस वजह से बाशीबार इसके ऊपर काफी गुस्सा होता है और इसे पूछता है कि आखिरकार इसकी हारने की वजह क्या थी। ये अपना सारा ब्लेम किसी और डीमन के ऊपर डाल देती है, जिस वजह से बासीबार उसे यहाँ पे फायर कर देता है। डोरियो फिर इन्हें कहती कि मेरे हिसाब से हमें Dariel को वापस ले आना चाहिए क्योंकि वो डीमन लॉर्ड आर्मी की सारी चीजों को अच्छे से हैंडल कर लेता था। मेरे हिसाब से Dariel को वापस लाना सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा। पर इसकी ये बात सुन के बाशी बर्जा काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है। वही हमें Dariel के यहाँ दिखा जाता है जहाँ गास्ते या Dariel जहाँ जा रहा होता है वहाँ उसका पीछा कर रहा होता है, साथ ही साथ उसे ये भी कह रहा होता है क्या आप मेरी फिशिंग मूव देखना चाहती हो। ये इसे कहता है कि ठीक है, जब मेरा काम खत्म हो जाएगा मैं तुम्हारी फिशिंग मूव देख लूंगा, जिससे यहाँ पे गास्तिया काफी ज्यादा खुश हो जाता है। पर अब Dariel की लाइफ पूरी तरह चेंज हो चुकी है क्योंकि जब भी वो घर जाता है तब भी Malika यहाँ पे इसे एक चौक स्लैम दे देती है, यानी कि उसे हक कर लेती है, जिस वजह से वो बेहोश हो जाता है। इसके बाद Dariel Malika के फादर से पूछता है कि आखिरकार इस विलेज में इतने खाली घर क्यों है। यहाँ पे Malika के डैड उसे यहाँ पे मैप लाने के लिए कहते हैं, पर Malika काफी उदास होती है क्योंकि उसने Dariel को नुकसान पहुंचा दिया होता है। Dariel उसे समझाता है कि ऐसी कोई बात नहीं है, उसे बिल्कुल भी चोट नहीं लगी है। Malika के डैड फिर इस जगह का इसे मैप दिखाते हैं और कहते हैं कि तुमने कहा ना कि आखिरकार इस विलेज में इतने खाली घर क्यों है। हमारे विलेज के आसपास सबसे इंपॉर्टेंट जगह हुआ करती थी इंसानों की, वो जगह है मिथ्रिल माइंस, जहाँ पे मिथ्रिल मेटल मिलते हैं। उसके अंदर मिस्टीरियस प्रॉपर्टीज है, उसका यूज करके आप किसी तरह का भी इक्विपमेंट बना सकते हैं। और इसी वजह से पहले के समय पे इंसान और डीमंस के बीच में लड़ाई छिड़ गई ताकि वो इस माइंस को एक्वायर कर सके। लक्स विलेज स्टॉपिंग प्लेस था मिथ्रिल ट्रांसपोर्ट रूट का, पर जब मैं छोटा था तब डीमन ने उस माइन को अपनी तरफ ले लिया, जिसके बाद से लोग इस विलेज को छोड़ के जाने लगे ताकि वो अपनी जिंदगी को अच्छे से बिता पाए। लक्स विलेज की डेस्टिनी है कि वो धीरे धीरे मारा जाएगा। फिर Dariel यहाँ पे क्यूरियस होके उस माइन के यहाँ पे आ जाता है। ये पहले भी यहाँ पे आ चुका है पर अब ये Demon King Army का हिस्सा नहीं है, इस वजह से ये सीधा अंदर नहीं जा सकता। तो ये एक डब्बे का यूज करके अंदर जाने की कोशिश करता है, पर ये देखता है यहाँ पे कोई भी नहीं होता, जिस वजह से ये माइन के अंदर एंटर कर जाता है। यहाँ पे इसे कुछ अजीब सी आवाज सुनाई देती है तो ये नीचे चले जाता है, जहाँ पे ये देखता है नौकर्स को जो कि यहाँ पे माइनिंग कर रहे होते हैं। पर Dariel इन सबको पहचानता है और ये सब भी Dariel को पहचानते हैं क्योंकि एक समय पर ये Dariel के अंडर ही काम किया करते थे। ये इन सब पूछता है कि आखिरकार ये सब यहाँ पे हो क्या रहा है। नौकर से बताते हैं कि मिथ्रिल को माइन करने का अमाउंट जो है वो बढ़ गया है, इस वजह से हमें ओवर टाइम करना पड़ रहा है। Dariel सोचते हैं कि आखिरकार ये कौन हो सकता है जिसने ऐसा ऑर्डर दिया। नौकर से बताते हैं कि वो बाशी बर्जा या काशी वर्जा था, तो ये समझ आता है कि लॉर्ड बाशी वर्जा ने ऐसा ऑर्डर दिया है जिस वजह से इन्हें ओवर टाइम करना पड़ रहा है। तभी नौकर से कहते हैं कि मास्टर Dariel, हम आपके अंडर काम करना चाहते हैं, अगर ऐसे ही रहा तो हमें यहाँ से रात को चुपके से भागना पड़ेगा।
तभी यहाँ पे डीमन लॉर्ड आर्मी के कुछ लोग आने लग जाते हैं तो डैरिल को यहाँ पे छुपना पड़ता है। यहाँ का इंचार्ज इनसे पूछता है कि आखिरकार ये सब क्या है, आखिरकार आज इतनी कम माइनिंग क्यों हुई है। ये लोग इसे बताते हैं कि हम अपनी जी जान करके काम कर रहे हैं पर हम इससे ज्यादा नहीं निकाल सकते। ये इनके ऊपर गुस्सा हो जाता है, पर डैरिल सोचता है कि इसे तो मैंने कभी पहले देखा नहीं, क्या ये यहाँ पे नया है क्या। तभी यहाँ पे वो आदमी गुस्सा हो जाता है और नौकर्स के ऊपर हमला कर देता है और कहता है कि तुम्हें अपनी औकात पता होनी चाहिए, तुम सिर्फ यहाँ पे माइनिंग के लिए हो, ये मत भूलो कि मेरे ऑर्डर्स लॉर्ड बाशी बरसा के ऑर्डर्स है और साथ ही साथ फोर जनरल्स के भी। पर इसकी बात सुन के एक नौकर काफी फ्रस्ट्रेट हो जाता है और वो इसके ऊपर हमला कर देता है और ये गुस्से में आके इन सबको यहाँ पे मारने का ऑर्डर देता है। और यहाँ पे डीमन लॉर्ड आर्मी के लोग अपनी पावर्स का यूज करके इनके ऊपर हमला करने लग जाते हैं, पर इससे पहले इन्हें कुछ भी होता यहाँ पे डैरिल आ जाता है जिसने अपना मुंह ढक रखा होता है। वो इन्हें कहता है कि अगर तुम चुपचाप वापस लौट जाओ तो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं करूंगा, पर वो कहता है कि लगता है तुम यहाँ पे मरने के लिए आए हो, तुम यहाँ से बच के नहीं जाओगे, और वो इन सबको इसके ऊपर हमला करने के लिए कह देता है। तभी एक सोल्जर एक नौकर के ऊपर हमला कर देता है तो डैरिल को गुस्सा आ जाता है और वो कहता है क्या तुम सब भूल गए कि Demon King Army के लोग उन लोगों को नहीं मारते जो लड़ना नहीं जानते हो, अगर तुमने यहाँ पे एक को भी मारा तो तुम मर्डरर्स कहलाओगे। पर वो लोग इसकी बात नहीं सुनते और उसके ऊपर हमला कर देते हैं और ना चाहते हुए भी डैरिल को इन सभी से लड़ना पड़ता है। ये फिर अपनी तलवार की मदद से यहाँ का जो हेड होता है उसकी गर्दन को पकड़ लेता है, पर यह आदमी इसे बताता है कि मैं Demon King Army का हिस्सा नहीं हूँ, मुझे मारो मत। ये इसे बताता है कि ये लॉर्ड बाशी बर्जा से एक पार्टी के दौरान मिला था, ये वहाँ पे वेटर था। लॉर्ड बाशी बर्जा को इसके करतब पसंद आ गए थे तो उन्होंने कहा कि तुम मेरे लिए माइन में काम कर सकती हो। ये आदमी फिर डैरिल को कहता है कि तुम एक निहत्थे इंसान को तो नहीं मार सकते जो लड़ना नहीं जानता, ये एक वॉरियर के शान के खिलाफ होता है। डैरिल कहता अगर ऐसी बात है तो तुमने सोल्जर्स को नौकर्स को मारने का ऑर्डर क्यों दिया, मुझे लगा था कि तुम उन्हें प्रोटेक्ट करोगे पर तुमने ऐसा कुछ भी नहीं किया। डैरिल फिर इसके ऊपर हमला कर देता है और इसके सर के ऊपर के कुछ बाल काट देता है और कहता है कि जब तुम घर पहुंचो तो अपना इस्तीफा दे देना और उन्हें कहना कि माइन काफी डरावनी जगह है और तुम दोबारा से यहाँ पे नहीं आना चाहते हो। ये फिर यहाँ से भाग जाता है। पर नौकर इसे कहते हैं कि Demon King Army को चैलेंज करना वो आपके लिए खतरनाक हो सकता है। ये कहता है कि चिंता मत करो, मैं वैसे भी एक इंसान हूँ। डैरिल फिर Malika के डैड को बताता है कि मैंने मिथ्रिल माइन को रिकैप्चर कर लिया है, जो सुन के वो काफी हैरान होते हैं। पर डैरिल कहता है कि मैं चाहता हूँ कि हम नौकर्स को प्रोटेक्ट करें। एनविल कहते हैं कि घबराओ मत, उन्हें हम कुछ भी नहीं होने देंगे क्योंकि काफी सालों के बाद मिथ्रिल माइंस इंसानों के हाथ में आई है और ये हमारे लिए काफी बड़ी एडवांटेज है। और ऐसे ही होता है, लक्स विलेज दोबारा से फल फूलने लगता है और जो लोग इसे छोड़ के चले गए थे वो यहाँ पे वापस आने लग जाते हैं। Malika के डैड डैरिल का इस चीज के लिए शुक्रिया करते हैं क्योंकि इस विलेज पे वो ऑलरेडी गिव अप कर चुके थे। वो कहता है कि ऐसे कोई बात नहीं है। तब यहाँ पे Malika आ जाती है जो कि इसे कहती है कि मैं तुम्हारे लिए लंच लाई हूँ, पर उसका पाँव यहाँ पे फिसल जाता है जिस वजह से वो नीचे गिरने लग जाती है। वक्त पे डैरिल इसे यहाँ पे पकड़ने के लिए आ जाता है, पर उससे पहले Malika इसे गले लगा लेती है जिससे यहाँ पे डैरिल बेहोश हो जाता है क्योंकि इसका हक काफी ताकतवर होता है। हमें फिर कुछ दिन के बाद बाशी बारजा को दिखाया जाता है जो कि अपने रूम में होता है और कुछ कर रहा होता है। तभी यहाँ पे जबेंटियास आ जाती है जो कि इसे कहती है कि मुझे तुम्हें कुछ बताना है, पर ये इसे डांटते हुए कहता है कि बिना परमिशन के मेरे रूम के अंदर एंटर मत किया करो। तो ये कहती है कि चीज इतनी इंपॉर्टेंट है कि मुझे तुम्हें अभी बतानी पड़ेगी।
ये कहता है कि मैं अभी काफी ज्यादा बिजी हूँ कंप्रेस मैजिक वेपन बनाने के लिए, तो तुम मुझे वो बाद में बता सकती हो। अगर मैंने ये बना लिया तो इसका मैजिकल एनर्जी सौ गुना ताकतवर होगा ओरिजिनल वन से जो हम स्टोर करके रखते हैं। ये एक मेगा बॉम्ब की तरह होगा। इसका यूज करके मैं फोर जनरल्स में से सबसे ज्यादा ग्रेटेस्ट कहलवाऊंगा। तो ये कहती है कि अगर तुम्हें इसका यूज करना है तो तुम्हें काफी सारे मिथ्रिल की जरूरत पड़ेगी। ये कहता है कि हाँ, उसकी हमारे पास कमी थोड़ी है। ये सब बताते कि तुम्हारे लिए बुरी खबर है, हमसे मिथ्रिल माइंस को इंसानों ने छीन लिया है और उनका पूरा कंट्रोल है अब मिथ्रिल माइन पे। पर इतनी जल्दी शौक मत हो, तुम्हारे खिलाफ किसने कंप्लेंट भी लॉन्च कर दिया है। तो ये कहता है कि आखिरकार वो कौन है, चाहे वो जो भी हो उसे मैं डीमन लॉर्ड आर्मी से निकाल दूंगा। ये कहती है कि वो खुद डीमन किंग है। ये फिर डीमन किंग से मिलने के लिए जाता है, जहाँ पे उसे कहता है कि मैंने सुना है कि जितना भी इंपॉर्टेंट मिथ्रिल था वो हमसे चला गया। ये कहता है कि मैं उसे वापस ले आऊंगा। ये कहता है कि तुम उसे कैसे वापस लाओगे, तुम काम पे ध्यान देने की जगह एक बेकार से बॉम्ब को बना रहे थे जिस वजह से हमसे मिथ्रिल छीन गया। तुमने काफी बड़ी मिस्टेक की, अब तुम्हें उस चीज के लिए माफी मांगनी पड़ेगी। पर ये ऐसा नहीं कर रहा होता। तो डीमन किंग इसे कहते है कि चलो भी अब माफी तो मांगो। ये फिर यहाँ पे डीमन किंग से माफी मांगता है। तो डीमन किंग इसे कहता है कि ठीक है, अब जब तुमने सब रायता फैलाई दिया तो मेरे हिसाब से एक ही पर्सन इसे ठीक कर सकता है। उसका नाम क्या था? हाँ मुझे याद आया, उसका नाम Dariel था। वो एक गिफ्टेड पर्सन था, साथ ही साथ तुम्हारे फादर भी उसे पसंद किया करते थे। अगर तुम अपना प्रॉब्लम उसे बताओ तो शायद से वो इस चीज को रिजॉल्व भी कर दे। अब जब तुम सबको समझ गए हो तो तुम वापस जा सकते हो। ये फिर वापस चले जाता है। पर डीमन किंग को भी पता होता है कि इसने Dariel को फायर कर दिया और अब ये क्या करेगा ये देखने लायक होगा। वहीं पे यहाँ पे Bashbarza काफी गुस्सा होता है क्योंकि डीमन किंग ने उसके सामने Dariel का नाम ले लिया होता है। हमें फिर विलेज के यहाँ दिखाया जाता है जहाँ पे Malika Dariel के साथ फ्लर्ट करने की कोशिश कर रही होती है। वैसे कहती है कि हमारा विलेज कितना अच्छा बन चुका है, जब हमारे बच्चे होंगे तो कितना अच्छा विलेज देखेंगे। पर Dariel इसकी बातों की इग्नोर करके गास्तिया के यहाँ पे आ जाता है, जहाँ गास्तिया कुछ लोगों से लड़ रहा होता है। तो Dariel उसे शांत करा के पूछता है कि आखिरकार उसे क्या हुआ। गास्तिया इसे बताता है कि ये लोग कह रहे हैं कि जो कंट्री साइड के एडवेंचर्स होते हैं वो फेक होते हैं। ये आदमी ने बताता है कि इसका नाम फिट बिटान है और ये बी रैंक का एडवेंचरर है और ये मेन गिल्ड के यहाँ से आया है। Dariel इसे अपना नाम बताता है और कहता है कि वो एक डी रैंक का एडवेंचर है। जो सुन के आदमी इसे कहता है कि जो अफवाह मैंने सुनी थी लगता है वो फेक थी। मैंने सुना है कि तुमने ही मिथ्रिल माइन को रिकैप्चर किया है, पर लगता है वो सिर्फ र्यूमर्स थे। यहाँ से हम माइन को टेक ओवर कर रहे हैं और जितने भी माइन से रिलेटेड काम है वो हम करेंगे, तुम अपने और जॉब में वापस लौट सकते हो। Dariel को इसकी बातों से गुस्सा आ जाता है और वो उसे कहता है कि तुमने उस ब्लेज डेथ स्नेक को यहाँ पे आने दिया था ना, तुम उसे मारने वाले थे पर तुमने उसे मारा नहीं, तुमने उसे जाने दिया। तुम्हें पता भी है तुम्हारी वजह से हमें कितना ज्यादा नुकसान हुआ है। गास्तिया कहता है कि हाँ, अगर मेरे बड़े भाई उस बड़े से स्नेक को मारते नहीं तो पता नहीं मेरा क्या होता। ये कहता है क्या तुमने उस बड़े से स्नेक को मारा? Dariel कहता है कि हाँ, थोड़ी देर उसके साथ लड़ने के बाद मैं किसी तरह उसे मारने में कामयाब हो गया। इसकी ये बात सुन के सभी गांव वाले काफी खुश हो जाते हैं और उसे हवा में उछालते हैं। पर जब ये लोग Malika को ये बात बताते हैं तो वो गुस्सा हो जाती है और उसे मारने के लिए जाने लग जाती है। यहाँ पे Dariel उसे कहता है कि मैं तुम्हारी फीलिंग्स को समझता हूँ पर तुम ऐसे उसे नहीं मार सकती। ये उसे कहती है कि आखिरकार वो मेरे फ्यूचर के हस्बैंड की ऐसे इंसल्ट कैसे कर सकता है, मैं उसे नहीं छोड़ने वाली। यहाँ पे Dariel किसी तरह उसे शांत करवाता है, जिसके बाद ये लोग यहाँ पे Dariel को कांग्रेस करते हैं क्योंकि Malika इसे काफी पसंद करती है। सब लोग यहाँ पे Dariel के लिए काफी खुश होते हैं। फिर हमें अगले दिन दिखाया जाता है जहाँ पे Dariel के साथ या कोई नेगोशिएट करने के लिए आया होता है। ये मिस्टर बेस्ट फ्रेंड होता है जो कि मैं सेंटर गिल्ड के यहाँ से आया होता है इससे बात करने के लिए।
ये इसे बताता है कि इसने नौकर्स के साथ नेगोशिएट करने की कोशिश की, पर उन्होंने कहा कि वो डेरिल के अलावा किसी की बात नहीं सुनेंगे। ये यहाँ पे बहाने मार के कहता है कि लगता है मैंने उन्हें डीमन लॉर्ड आर्मी से बचाया, इसी वजह से वो सिर्फ मेरी बातें सुनना चाहती है। पर फिर क्या होगा अगर हमारी नेगोशिएशन उनके साथ फेल हो जाए तो? बेस्ट फ्रेंड इसे कहता है कि नौकर्स की कॉपरेशन इंसानों के लिए काफी ज्यादा जरूरी है और हम नहीं चाहते कि उन्हें हम फोर्स करें, इसी वजह से मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि उनके साथ कॉपरेट करने में हमारी मदद कीजिए। डेरिल इस चीज के लिए मान जाता है। नौकर्स को सारी बातें बता देता है और समझा देता है, जिस वजह से नौकर इस चीज के लिए राजी हो जाते हैं। पर जब डेरिल बाहर निकलता है तो यहाँ उन्हीं एडवेंचर्स को देखता है और पूछता है कि आखिरकार तुम सब यहाँ पे क्या कर रहे हो। ये सब बताते हैं कि हम यहाँ पे बॉडीगार्ड की क्वेस्ट के तौर पे आए हैं। तभी इन्हें यहाँ पे Demon King Army की यहाँ पे अनाउंसमेंट सुनाई दी जाती है, जो कि इन्हें पीछे हटने के लिए कह रहे होते हैं। पर डेरिल यहाँ पे अपनी ताकत का यूज करके डीमन लॉर्ड आर्मी के वहाँ पे पहुंच जाता है और इनके ऊपर हमला कर देता है। पर वो डीमन लॉर्ड आर्मी वाले इसके यहाँ पे वाटर शील्ड बना देते हैं और इसे यहाँ से जाने के लिए कहते हैं। ये इसे कहते हैं अगर तुम वापस चले गए तो हम तुम्हें कुछ नहीं करेंगे। पर ये डेरिल का पुराना दोस्त रिजैट होता है, जो कि इसे देखते ही गले लगा लेता है और कहता है कि अब तक तुम कहाँ थे। ये इसे सारी चीजें बता देता है जो डीमन लॉर्ड आर्मी से निकलने के बाद इसके साथ हुई है और ये भी कि एक इंसान है। और ये फिर इसे ये भी कहता है कि इस बारे में किसी को भी मत बताना। रिजल्ट इसे कहता है कि ठीक है। ये फिर इसे कहता है कि ये सब तुम्हारी गलती है डेरिल। डेरिल इसे पूछता है कि इसमें मेरी गलती कैसे हुई। ये इसे कहता है कि डीमन लॉर्ड आर्मी के ऑपरेशन धीरे धीरे काफी हॉरिबल होते जा रहे हैं। तुम पहले उस स्टूपिड सन के जितने भी ऑर्डर थे उन्हें अच्छे से मैनेज कर पाते थे, पर जब से तुम गए वो स्टूपिड सन किसी को भी अच्छे से कमांड नहीं दे पा रहा है और धीरे धीरे वो कोलैप्स कर रहा है और साथ ही साथ डीमन किंग ने भी उसे डांटा है। वो बेवकूफ हर किसी के ऊपर अपना गुस्सा निकाल रहा है। डेरिल फिर इसे पूछता है कि तुम यहाँ पे किस लिए आए हो। ये इसे बताता है कि डीमन किंग ने मुझे परमिशन दिया है ताकि मैं नौकर्स के साथ अच्छे से बात करके उन्हें वापस ले आऊं, क्योंकि वो हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये इसे फिर पूछता है कि तुम भी Demon King Army में वापस क्यों नहीं आ जाते। पर ये कहता है कि मेरी Demon King Army में किसी को भी जरूरत नहीं है। ये इसे कहता है कि ऐसा नहीं है, टॉप ऑफिसर्स में से किसी एक को तुम्हारी जरूरत है, वो है डोरा है। वो जब से तुम्हें ढूंढ रही है, जब से तुम Demon King Army से वैनिश हो चुकी हो। पर डेरिल वापिस जाने से मना कर देता है। तो ये इसे पूछता है कि इसकी वजह क्या है। ये इसे बताता है कि जब मैं Demon King Army से वैनिश हो गया था तो आसपास की विलेज वालों ने मुझे रहने के लिए घर दिया और साथ ही साथ काफी सारे लोग हैं जिन्हें मेरी परवाह है, तो मैं तुम्हारे साथ वापस नहीं जा सकता। डेरिल फिर इसे यहाँ पे बेस्ट फ्रेंड के यहाँ पे ले आता है और कहता है कि मैं चाहता हूँ कि आप डीमंस को मिथ्रिल सेल करो। ये कहता है कि इसका मतलब क्या है। डेरिल इसे कहता है कि इसका नाम रिजैट है और ये डीमंस का रिप्रेजेंटेटिव है और मैं चाहता हूँ हम मोनोपोलाइज करके इन्हें मिथ्रिल भेजे। तो ये कहता है कि तुम्हारा मतलब क्या है। ये कहता है कि अगर इंसान और डीमंस दोबारा से लड़े तो दोबारा से यहाँ पे खून बहेगा, जो कि मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता। इसी वजह से मैं चाहता हूँ कि आप इन्हें मिथ्रिल भेजो ताकि इंसान और डीमंस के बीच में दोबारा लड़ाई ना हो और हम चाहे तो इन्हें चार गुना ज्यादा दाम में मिथ्रिल्स बेच सकते हैं। रिजैट कहता है कि हमें पैसों की परवाह नहीं है, हमें बस मिथ्रिल चाहिए, आप चाहे उसके लिए जितना भी दाम ले लो। पर यहाँ पे वो आदमी कहता है कि मैं इसके अगेंस्ट हूँ, हम डीमंस को मिथ्रिल नहीं बेच सकते और वो इसके ऊपर हमला कर देता है। पर डेरिल उसके हमले को रोक लेता है और कहता है कि मैं नहीं चाहता कि किसी इंसान या फिर डीमन का दोबारा से खून बहे। ये आदमी फिर यहाँ कहता है कि लॉर्ड बेस्ट फ्रेंड, मेरे हिसाब से ये नेगोशिएशन मीनिंगलेस है। पर बेस्ट फ्रेंड इसे कहता है कि मैंने तुम्हें एक बॉडीगार्ड के तौर पर हायर किया है, ना कि एक पॉलिटिकल मैटर को हैंडल करने के लिए। जो तुम्हें कहा जाए वही करो और उसके अलावा कुछ नहीं।
बेस्ट फ्रेंड फिर Dariel की बातों को मान जाता है और डीमंस को मिथ्रिल शेल करने के लिए राजी हो जाता है, पर वहीं पे वो एडवेंचरर अभी भी काफी गुस्से में होता है। इसके बाद रेजर Dariel को कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया, तुम्हारी वजह से मैं नौकर से अपोलॉजी कर पाया, पर आखिरकार अब इसके बाद तुम क्या करने वाले हो। Dariel इसे कहता है कि अगर लॉर्ड Granbarza जब मैं बचा था तब मुझे नहीं पालते तो पता नहीं मैं कब का मर जाता, तो इसी वजह से मैं चाहता हूँ कि डीमंस और इंसान एक दूसरे के साथ घुल मिल के रह सके। और यहाँ से जो कहानी वो टू भी कंटिन्यू जाती है। इस सीरीज में मैंने इस कहानी के चार एपिसोड को एक्सप्लेन किए। होपफुली यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलना। और इसके और भी एपिसोड आने वाले हैं जल्दी, तो अगर आप इसके एपिसोड को मिस करना नहीं चाहते तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। जाते हुए सिर्फ इतना ही कहूंगा, thanks for watching, next video मिलता है, होपफुली आप सब बढ़िया होंगे। Thanks for watching guys.